21 अगस्त के Gurukulprep की सुर्खियों में आपका स्वागत है। दिल्ली में भारत जापान मंत्री स्तरीय संवाद आयोजित। Ashok Kumar Singh ESIC के महानिदेशक का पदभार संभालेंगे। भुवनेश्वर के अतीत और वर्तमान पर किताब जारी की गई। सेना प्रमुख ने उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की। Nepal भारत को 1000 मेगावाट बिजली निर्यात करेगा। वैश्विक स्तर पर Mpox मामलों में वृद्धि के बीच भारत ने अलर्ट बढ़ाया। जनरल Sundararajan Padmanabhan का तिरासी वर्ष की आयु में निधन। Q one F Y पच्चीस में शुद्ध एफ डी आई छह दशमलव नौ अरब डॉलर तक बढ़ा। चीन ने पांच स्थानों पर ग्यारह नए परमाणु रिएक्टरों के लिए इकतीस अरब डॉलर की मंजूरी दी। राजस्थान सरकार ने शिखर सम्मेलन से पहले पाँच दशमलव दो एक लाख करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव हासिल किए। अधिक जानकारी के लिए हमारा podcast सुनें।